हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel electric mind में। आज हम वर्लपूल की fully automatic machine लेकर आए हैं। इसकी प्रॉब्लम ये है कि इस ये अनबैलेंसिंग एरर दिखाता है, जो कि यूबी है। इसमें यूबी का एरर आता है अनबैलेंसिंग का। उसके बारे में आज हम इस वीडियो में बताएंगे कि उसको आप कैसे सॉल्व कर सकते हो। अब हमने इसको स्पिन मोड पे सिलेक्ट किया है, आप देख सकते हो। और ये यूबी एरर दो तीन मिनट चलने के बाद ही आता है इसके अंदर, क्योंकि वो अनबैलेंसिंग का एरर होता है। उसको हम कैसे सॉल्व करेंगे आज इस वीडियो में हम देखेंगे और परमानेंटली ही उसका इलाज ढूंढेंगे हम, जो कि बार-बार उसकी समस्या आ जाती है। इस ट्रिक के बाद आपको उस समस्या से, परेशानी से टेंशन फ्री हो जाओगे आप। तो अब आप देख सकते हो हमारा टाइम जो है नौ पे आ चुका है। हमने स्पिन मोड पे सेलेक्ट किया था। देखो आप देख सकते हो आप स्क्रीन पे ये, और ये पानी लेना शुरू कर देती है। यूबी एरर दिखाने के बाद ये पानी लेना शुरू कर देती है। और आप स्क्रीन पे देख सकते हो हमारा यूबी एरर आने लग गया है। ये आने लग गया है, आ रहा है, जा रहा है। और इसकी समस्या हम सॉल्व करेंगे अब। इसके हम आगे के दो पेज हैं, ये देख सकते हो, ये, ये दोनों पेज हम खोल लेंगे। और इसके बाद हमारे दो पेज पीछे होते हैं, ये वाले, और ये भी हम खोल लेंगे और इसमें देखेंगे कि यूबी एरर की प्रॉब्लम जो है वो क्यों आ रही है और उसका हम उसको सॉल्व करेंगे। ये, ये देख सकते हो आप, ये, ये किसी टेक्नीशियन ने इसको वायर से बांध दिया था। ये, ये भी इसको वायर से बांध दिया था।
अब इस वजह से हमारा यूबी एरर आ रहा था, क्योंकि ये हमारा ये बीच का ड्रम है, ये चलते समय काफ़ी हिलता है, हिल रहा था, इस वजह से हमारा यूबी एरर आ रहा था। अब इसका हम समस्या का पक्का परमानेंट इलाज निकालेंगे, जो कि बाद में इसकी समस्या कभी नहीं आएगी। ये हमने एंगर की लोहे की वायर है, अगर आपके पास कोई इस तरीके की लोहे की वायर हो तो आप भी ले सकते हो। वैसे कंपनी जो किसी टेक्नीशियन ने इसकी वायर बांधी है, वहाँ पर कंपनी रबड़ की अपनी एक पत्ती लगाती है, रबड़ की होती है वो, जिससे कि अनबैलेंसिंग बनी रहती है। जो अनबैलेंस है उसको वो सही रखती है, लेकिन वो टूट चुकी थी तो किसी टेक्नीशियन ने उसमें वायर बांध दी थी। अब वो ये इस तरीके की आप हुक टैप में लोहे की इस तरीके का आप बनाएं, जैसे ये हम बना रहे हैं, आप देख सकते हो। ये आप इसी तरीके से जैसे हम बना रहे हैं मोड़ मोड़ के आप चार ये बना सकते हो। ये हमने पैमाइश के लिए देखा है, ये हमारा पैमाइश अच्छी आई है इससे, तो हम ऐसे ही तीन और बनाएंगे मोड़ मोड़ के। और इसको लगाने के बाद आपकी अनबैलेंसिंग प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। ये हमने दो बना ली है इसी की साइज़, लेकिन ये आपको चारों एक्यूरेट साइज़ बनाना पड़ेगा। जैसे कि ये ना हो कि जी दो बड़े हो गए, दो छोटे हो गए, या तीन बड़े हो गए एक छोटा हो गया, ऐसा नहीं। जो आपका साइज़ एक पर परफेक्ट जो बैठता है, एक नाप के देख लेना आप, उसी के हिसाब से आप तीनों सेम ही साइज़ के बनाना। और यानी टोटल जो होने चाहिए हमारे चार, वो सेम साइज़ के होने चाहिए। ये ट्रिक हमने और भी मशीनों में लगाई है तो हमारी मशीनों में कोई दिक्कत नहीं आई है। इस ट्रिक से हमारा मशीन की अनबैलेंसिंग प्रॉब्लम हमने और भी कई साल पहले लगाई हुई है, तो कोई दिक्कत नहीं आई है। तो आप इस ट्रिक को इस्तेमाल करके देखो, आपकी अनबैलेंसिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ये इस तरीके के आप चार हुक टैप बना लो।
और इसके जो उन्होंने वायर बांधी हुई थी वो हटा लो उसको वहाँ से। और इसकी जगह ये हुक लगाएंगे हम। कैसे लगाएंगे हुक वो दिखाते हैं अभी आपको। ये इस तरीके से इसमें एक हुक लगा के और जो शुक्र वाली हमारी तार है उसके अंदर हम हाँ इस तरीके से लगाएंगे हम। ये हम दूसरी भी लगाएंगे, हाँ इस तरीके से। इसी तरीके से हमने चारों लगानी है। ये ये भी लगानी है इसके अंदर। हम दो आगे की साइड होती है, दो पीछे की साइड होती है। ये देखो, ये रस्सियाँ बांध रखी हैं, डोरियाँ बांध रखी हैं। ये परमानेंट इलाज नहीं है इसका। ये जो हम बना रहे हैं ये परमानेंट इलाज है इसका। रस्सी बांधना, तार बांधना, ये कोई परमानेंट इलाज नहीं है इसका। इस तरीके से ये है परमानेंट इलाज इसका। अब आपका जो बीच का ड्रम है एकदम बिल्कुल स्थिर हो गया, सीधा हो गया, यानी कि वो नहीं हिलेगा। अब अभी हम हिला के देखेंगे इसको, पेच लगा के। इसका लॉक लगा के पहले हम लॉक लगाएंगे इसका। और इसके हमने चार पेच खोले हैं, वही हम चार पेच लगाएंगे इस ये वाले। हाँ, ये चारों पेच हम कस लेंगे। आपकी अनबैलेंसिंग प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी इस तरीके से, इस ट्रिक से। अभी हम इसको लगा के चला के भी दिखाएंगे आपको कि हमारी machine कैसे वर्क कर रही है। पहले अनबैलेंसिंग की वजह से चलती भी थी तो बहुत ज़्यादा हिलती थी, तो हिलने की वजह से हमारी machine में ub error आता है। जब ये चारों लग जाएंगे हमारे, ये देखो, ये ये हमारा दूसरा है, ये हमारा तीसरा लग गया है, देख सकते हो आप। ये हमारा चौथा, ये मजबूती है, ये देख सकते हो आप। ये देखो, हम हिला के देख रहे हैं इसको, बहुत बढ़िया तरीके से हमारा ड्रम जो है स्थिर हो गया, सीधा हो गया एकदम।
अभी इसके हम पेच लगाएंगे। ये वर्लपूल का 360 डिग्री मॉडल है और दोबारा हम इसको स्पिन मोड पे डालेंगे। ये हमने स्पिन मोड सिलेक्ट कर लिया, अब इसको हम स्टार्ट करेंगे। ये हमने स्टार्ट कर लिया है। ये हमारा स्पिन घूमना शुरू हो गया है, देख सकते हो आप। हमारा स्पिन बहुत अच्छे से घूम रहा है, अब कोई दिक्कत नहीं है। अब हम ये देखते हैं कि इसमें यूवी एरर आ रहा है या नहीं आ रहा, वो हम चेक करेंगे अभी। अब इसको ये नो पे आ गया है, अभी भी हमारा स्पिन चल रहा है बढ़िया, हमारा कोई एरर नहीं आया अभी तक। ये हमारा आठ पे भी आ गया है, अभी भी कोई एरर नहीं आया। अभी भी हमारा स्पिन देख सकते हो आप, घूम रहा है बढ़िया। तो यूबी एरर को आप बड़े इजी तरीके से सॉल्व कर सकते हो इस ट्रिक से। ये हमारा सिक्स पे भी आ गया है। ये वर्लपूल का 360 डिग्री मॉडल है। और ये ट्रिक आप और भी मशीनों में भी इस्तेमाल कर सकते हो। और ये हमारा फोर आ गया है और फोर के बाद जो है हमारा स्पिन हो जाएगा, चाहे वो फोर के बाद हो जाए कंप्लीट या थ्री के बाद, तो हमारा डी एंड लिखा हुआ आ जाएगा। अब देखते हैं कितने में कंप्लीट होता है। ये थ्री में भी हो सकता है। और ये देखो जी हमारा कंप्लीट हो गया। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.